आज मैं आपके लिए बहुत ही डिफरेंट टाइप की चाट की रेसिपी लेके आई हूँ। I am sure कि आज से पहले आपने ये चाट को कभी ना ही बनाया होगा और ना ही खाया होगा। बनाने में बहुत ही आसान और खाने में सुपर टेस्टी लगती है। जो टीनेजर्स है वो भी बहुत ही आसानी से ये चाट को बना के तैयार कर सकते हैं और ये चाट को आप बच्चों के टिफ़िन में देना चाहते हो तो भी बनाकर दे सकते हो। ये चाट का नाम मैं आज आपको नहीं बताऊंगी, बल्कि आपको ये चाट का नाम पता है तो मुझे फटाफट से कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा कि इस चाट का नाम क्या है। रेसिपी के अंत में ही मैं ये chat recipe का नाम बताऊंगी। हेलो एवरीवन, मैं हूँ निधि और आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरी चैनल में।
तो आइए फ्रेंड्स, देखते हैं इस मज़ेदार सी रेसिपी को।
रेसिपी पसंद आए तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो आइए फ्रेंड्स, बनाते हैं बहुत ही टेस्टी और चटपटी चाट को। चाट बनाने के लिए सबसे पहले हमें ज़रूरत पड़ेगी कच्चे केले की। तो यहाँ पे मैंने कच्चे केले को पहले से ही कुकर में बॉईल करके तैयार कर लिया है और यहाँ पे मैंने तीन कच्चे केले लिए थे। और यहाँ पे मैंने कच्चे केले बॉईल हो जाने के बाद ग्रेटर की मदद से ग्रेट कर लिया है, तो हमें टिक्की बनाने में बहुत ही आसानी हो जाएगी। अभी मैंने यहाँ पे मिक्सिंग बाउल लिया है और इसके अंदर ये कच्चे केले को हम डाल देंगे। अभी यहाँ पे हमें इसके अंदर मसाले डालने हैं। तो यहाँ पे मैंने हरी मिर्चियों की पेस्ट को लिया है। आपको जितना तीखा पसंद हो इसके हिसाब से आपको यहाँ पे हरी मिर्च की पेस्ट को डालना है। मैंने यहाँ पे वन फोर टी एस पी जितनी पेस्ट को डाला है। यहाँ पे हम रेड मिर्ची का यूज़ नहीं करने वाले हैं, इसीलिए यहाँ पे हमें हरी मिर्चियों की पेस्ट को ही अच्छे से डाल देना है। हाफ टेबल स्पून जितना यहाँ पे हम आमचूर पाउडर को डालेंगे, स्वाद के अनुसार नमक को डालेंगे। वन फोर टी एस पी जितना यहाँ पे हम हल्दी पाउडर को डालेंगे और थोड़ा सा चाट मसाला डालेंगे और थोड़े से फ्रेश फ्रेश धनिया पत्ती को भी डालेंगे। सबको यहाँ पे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इतने ही मसालों में यहाँ पे हमारी टिक्की बहुत ही टेस्टी और चटपटी बनेगी। सबको यहाँ पे मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है और मिक्स करने के बाद यहाँ पे हमें हाथों के अंदर ऑयल को लगाना है और ऑयल से यहाँ पे हमें अच्छे से इसे ग्रीस कर लेना है। ग्रीस करने के बाद यहाँ पे हम कच्चे केले के मिश्रण को ले लेंगे और इस तरह से हम बॉल बनाएंगे और बॉल बना के यहाँ पे हम इसकी सर्कल शेप में टिक्की तैयार करेंगे। समान साइज़ की यहाँ पे हम सभी टिक्कियों को बना के तैयार कर लेंगे। हाथों को ऑयल से ग्रीस करेंगे तो हाथ के अंदर ये मसाला चिपकेगा नहीं, तो यहाँ पे हमें हाथों को ऑयल से ग्रीस करने के बाद ही टिक्की को तैयार करना है। इतने मिश्रण में से हमारी पांच टिक्की बनके तैयार हो जाएगी। यहाँ पे हमारी टिक्की बनके तैयार हो चुकी है। अभी यहाँ पे हम लेंगे ब्रेड को। यहाँ पे मैंने मैदा वाली ब्रेड का यूज़ किया है। अगर आप चाहो तो यहाँ पे गेहूं के आटे की या मल्टीग्रेन आटे वाली ब्रेड का भी यूज़ कर सकते हो। इसमें से यहाँ पे हम एक ब्रेड को लेंगे और यहाँ पे हम कोई भी कटोरी या कटोरा ले लेंगे और इस तरह से हम इसे सर्कल शेप में कट कर लेंगे।
सभी ब्रेड को यहाँ पे हम इसी तरह से सर्कल शेप में पहले कट करके तैयार कर लेते हैं और बाकी की जो ये ब्रेड बच गई है इसे हम वेस्ट नहीं करेंगे। इसका यूज़ यहाँ पे हम ब्रेड क्रम्स बनाने के लिए करेंगे। ब्रेड क्रम्स में से आप कोई भी स्टार्टर बना के तैयार कर सकते हो या टोमेटो सूप बनाना चाहते हो तो टोमेटो सूप में भी ये ब्रेड को कट करके डाल सकते हो। यहाँ पे मैंने ब्रेड को कट करके तैयार कर लिया है। तो यहाँ पे हमने गैस के ऊपर तवे को गर्म करने के लिए रख दिया है। तवा भी यहाँ पे हमारा गर्म होता है, तब तक यहाँ पे हम ब्रेड के ऊपर ये टिक्की को इस तरह से प्रेस करते हुए लगा देंगे। तवे के अंदर मैंने ऑयल को डाला है पहले से ही। इस तरह से हम सभी टिक्की को ब्रेड के ऊपर चिपका लेंगे। बहुत ही आसानी से ये टिक्की चिपक जाएगी ब्रेड के ऊपर और यहाँ पे हम इसे इस तरह से उल्टा रखेंगे। तवा यहाँ पे बड़ी साइज़ वाला है, इसीलिए यहाँ पे हम एक साथ ही इसे सेक लेंगे। इसे उलट पुलट करते हुए यहाँ पे हम अच्छे से सेक लेंगे। अभी यहाँ पे हम इसे पलटा देंगे। आप यहाँ पे देख सकते हो कि बहुत ही अच्छे से ये गोल्डन हो चुकी है। तो यहाँ पे हम सभी टिक्कियों को पलटा देंगे। जो टिक्की अच्छे से गोल्डन नहीं हुई है वो टिक्की को यहाँ पे हम उल्टा रख के ही इसे अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। दूसरी तरफ यहाँ पे हम ब्रेड को सेक लेंगे और थोड़ा सा ऑयल भी डालेंगे। जब तक यहाँ पे ब्रेड पूरी तरह से गोल्डन नहीं हो जाती है और क्रिस्पी नहीं हो जाती है तब तक यहाँ पे हमें इसे सेक लेना है। गैस की फ्लेम को मैंने यहाँ पे स्लो रखा है और स्लो फ्लेम पे यहाँ पे हम इसे सेक लेंगे। अभी यहाँ पे हम इसे पलटा के चेक कर लेंगे। आप यहाँ पे देख सकते हो कि ब्रेड बहुत ही अच्छे से गोल्डन हो चुकी है और क्रिस्पी भी हो चुकी है। तो यहाँ पे हम इसे एक प्लेट के अंदर निकाल देंगे। अभी यहाँ पे जो टिक्की वाला पोर्शन है वो यहाँ पे हम ऊपर रखेंगे और ब्रेड वाला पोर्शन नीचे रखेंगे और यहाँ पे हम इसके ऊपर मीठी वाली दही को लगाएंगे। यहाँ पे मैंने दही के अंदर शुगर डाल के इसे मीठा किया है। अगर आपको मीठा वाला दही नहीं पसंद है तो सिंपल वाला दही का भी यूज़ कर सकते हो। अभी हम इसके ऊपर हरी चटनी को डालेंगे। यहाँ पे मैंने धनिया पुदीने की एकदम तीखी वाली चटनी को तैयार किया है, तो ये चटनी को यहाँ पे हम इसके ऊपर डालेंगे और अभी यहाँ पे हम इसके ऊपर मीठी चटनी को डालेंगे। यहाँ पे मैंने गुड़ इमली की चटनी को बना के पहले से ही तैयार किया है। अगर आपको गुड़ इमली की चटनी की रेसिपी और धनिया पुदीने की चटनी की रेसिपी को देखना है तो आप मेरी सेव पूरी की रेसिपी के अंदर देख सकते हो, वहाँ पे मैंने पूरी चटनियों की रेसिपी दिखाई है। अभी यहाँ पे हम इसके ऊपर बारीक सेव को डालेंगे। यहाँ पे हमारी सुपर टेस्टी डिलीशियस chaat बनके तैयार हो चुकी है, सर्विंग के लिए तैयार है। तो अभी यहाँ पे मैं सर्विंग प्लेट के अंदर सर्व कर लेती हूँ इसे।
अभी यहाँ पे मैं आपको ये चाट का नाम बता ही देती हूँ। यहाँ पे हमने बनाई है बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस ब्रेड टिक्की चाट को। ये चाट को आप बर्थडे पार्टी, किटी पार्टी या छोटी मोटी गेट टुगेदर पार्टी के अंदर बनाइए, सबको बहुत ही पसंद आएगी और बहुत ही कम मेहनत में ये चाट बनके तैयार भी हो जाएगी। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आ रही है और फ्यूचर में आने वाली हर नई रेसिपी को आप देखना चाहते हो तो मेरी चैनल को आप सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। अगर आपने मेरी चैनल को सब्सक्राइब किया होगा तो ही मेरी आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। आज की रेसिपी आपको पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिएगा, अपने फ्रेंड्स में शेयर कीजिएगा और नेक्स्ट रेसिपी आप कौन सी देखना चाहते हो मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा तो मैं आपके लिए ज़रूर से लेके आऊँगी। तो मैं निधि आपको फिर मिलूंगी एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय एंड हैप्पी कुकिंग।